हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ Kashmiri pulao बनाने की रेसिपी। ये पुलाव बहुत ही लजीज होता है और बहुत ही झटपट भी बनता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी कर दें। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, यहाँ पर हमने एक पतीला गर्म होने के लिए रख दिया है और उसमें डाल देते हैं दो बड़े चम्मच घी को गर्म होने के लिए। और इसमें एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक करके डाला है। तो इस तरह से हमने इसे फ्राई कर लिया। प्याज मेरा ब्राउन हो गया था तो हमने इसे निकाल दिया है। अब मैं तड़के के लिए ले रही हूँ यहाँ पर Shahi jeera है, दालचीनी, बड़ी इलायची, हरी इलायची, लौंग, कबाब चीनी, जावित्री और तेज़पत्ता। तो इन सबको मैं डाल दूँगी घी में और चटकने दूँगी। फ्लेम को मैंने हाई रखा है और थोड़ा सा इसे चटकने देते हैं। अब इसमें दो हरी मिर्च को बीच से कट करके हमने डाल दिया है और इसे भी थोड़ा भून लेंगे। उसके बाद इसमें जाएगा, यहाँ पर हमने रखा है मखाना। तो ये मेरे पास थोड़ा सा मखाना था, उसे हमने डाल दिया है। मखाना को भी भून लेंगे। उसके बाद इसमें काजू और किशमिश जाएगा। आप अपने पसंद से ज़्यादा कम डाल सकते हैं, ज़्यादा डालें तो बेहतर होगा। तो यहाँ पर हमने जिंजर और गार्लिक का पेस्ट लिया है। हाफ़ टी स्पून जिंजर का पेस्ट, हाफ़ टी स्पून गार्लिक का पेस्ट और इसे हमने भून लिया है। यहाँ पर हमने दो कप लिया है बासमती चावल। ये छोटे दाना वाला जो खुशबू वाला चावल होता है वही हमने लिया है बासमती चावल। और इसे हमने तकरीबन 10-15 मिनट के लिए भिगो कर छोड़ दिया था। अब मैं इसे अच्छे से भून लूँगी। जब चावल की भुनाई हो जाएगी, इसमें जाएगा सौंफ का पाउडर। तो यहाँ पर हमने वन टेबल स्पून सौंफ का पाउडर डाला है। Kashmiri pulao में सौंफ का पाउडर ज़रूर डालते हैं। उसके बाद हमने इसमें गर्म पानी डाल दिया है। गर्म पानी ये हमने लिया है तकरीबन तीन कप एंड हाफ़ कप। तो ये दो कप चावल में हमने साढ़े तीन कप पानी डाला है। उसके बाद हमने टू टीस्पून Salt भी डाला, वन कप के हिसाब से टू कप चावल तो टू स्पून यहाँ पर हमने डाल दी है Salt भी। कवर करके हमने पकने के लिए छोड़ दिया था। जब पानी सोख हो गया तो मैंने कवर हटाया। ये सारा प्रोसेस हाई फ्लेम में हुआ है। उसके बाद अब मैंने फ्लेम को बिल्कुल स्लो कर दिया। दम पर रखने से पहले मैं इसमें डाल दूँगी हाफ नींबू का रस। तो यहाँ पर वन टीस्पून हमने नींबू का रस डाला है और अच्छे से इसे मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद इसमें मैं डालूँगी saffron. तो ये हमने लिया है थोड़े से saffron, उसमें मैंने डाल दिया है गर्म दूध और दो तीन मिनट इसे छोड़ देंगे तो कलर ये खुद आ जाएगा इसका। तो देखिए हमने इस तरह से हिला दिया था तो अच्छा सा कलर आ गया है और Kashmiri pulao में इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है। तो यहाँ पर देखिए हमने डाल दिया है saffron को।
और इसे चारों तरफ़ से हमने फैला दिया और यहाँ पर वन टेबल स्पून गर्म दूध भी डाला है। डाल करके कवर करके बिल्कुल स्लो फ्लेम में पाँच मिनट छोड़ देंगे। पाँच मिनट के बाद मैंने कवर हटाया। उसके बाद देखिए ये मेरा Kashmiri pulao बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो मैं इसकी सर्विंग करने जा रही हूँ। ये बहुत ही टेस्टी बना है। आप इसे इसी तरह भी खा सकते हैं, बगैर किसी भी सालन के एंजॉय कर सकते हैं। ये Kashmiri pulao बहुत ही टेस्टी बनता है। तो आप लोग ज़रूर ट्राई करके देखिएगा मेरी इस रेसिपी को। लीजिए फ्रेंड्स, ये आप लोगों के लिए तो मैंने इसमें तली हुई प्याज, हरी मिर्च, नींबू से गार्निश कर दी है। ये बहुत ही लजीज बना है तो आप लोग ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएँ कि आप लोगों का Kashmiri pulao कैसा बना है। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा मेरा ये वीडियो? अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी कर दें और पास वाले बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। कमेंट करके मेरी हौसला अफजाई करें ताकि मैं आप सबके लिए और भी अच्छी अच्छी आसान सी रेसिपी लेकर आऊँ। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं एक नई और आसान सी रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए। Thanks for watching, take care, अल्लाह हाफिज़।